दाल की आज जो रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ, ये पूरे देश भर में काफ़ी फ़ेमस है। खास तौर से Restaurant में जब भी हम जाते हैं, इसे ऑर्डर ज़रूर करते हैं। तो यह मैंने उड़द दाल और राजमा को भिगो कर रख दी थी। यहाँ मैंने ये काला उड़द दाल ली है, ये पूरा एक कप है। ग्राम्स में मैंने इसे नापा नहीं है। और इसी कप के मेज़रमेंट में ही मैंने ये राजमा भी ली है। तो ये एक चौथाई कप जितना है मतलब जितना हमें ये उड़द दाल लेना है, उसका एक चौथाई राजमा लेना है। आप चाहे तो इसके साथ दो तीन चम्मच चना दाल भी ले सकते हैं। और मैंने इसे पूरे रात भर भिगो कर रख दी थी, क्योंकि मुझे सुबह इसे बनानी थी। लेकिन आप करीबन पाँच छह घंटे ज़रूर इसे भिगो कर रखना। और अभी इस दाल को अच्छे से मसल के दो तीन बार पानी से वॉश कर लूँगी। फिर इसका जो भी धूल मिट्टी है, वो सारा निकल जाएगा। और फिर सारे पानी को छान के दाल को मैं इस कुकर में डाल दूँगी। इसे हमें बहुत अच्छे से बॉईल करना है। तो करीबन पाँच छः सीटी तो लग ही जाएगा इसे सॉफ्ट होने में। तो अभी इसमें मैं पानी डाल दूँगी। पानी इसमें थोड़ा ज़्यादा डालना होगा। मतलब पूरा दाल डूब जाने के बाद दाल की जो लेयर है, उसके ऊपर से पानी हमारी इतनी तक मतलब एक इंच ऊपर तक होनी चाहिए। और इसके साथ में डालूँगी एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे भूनने के बाद दाल का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो करीबन एक चम्मच जितना तेल भी डाल दूँगी। अक्सर कुकर में दाल बॉयल होते वक्त सीटी से बाहर निकल आता है तो ढक्कन काफ़ी गंदा हो जाता है। तो इसके लिए आप यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाल देंगे तो दाल सीटी से बाहर नहीं निकलेगा। तो अभी मीडियम फ्लेम पर इसमें मैं पाँच छः सीटी आने दूँगी। और अब फ्लेम को ऑफ़ करके कुकर का पूरा प्रेशर ख़त्म होने देंगे। और तब तक यहाँ मैंने ये चार टमाटर ली है। तो मीडियम साइज़ की टमाटर ली है मैंने। इसमें टमाटर थोड़ा ज़्यादा डलेगा क्योंकि इसमें प्याज वगैरह डाला नहीं जाता। तो टमाटर को मैं रफली काट के डाल दूँगी। और साथ में मैं एक इंच से थोड़ा ज़्यादा अदरक ली है तो इसे भी काट के डाल दूँगी। और ली है छः सात लहसुन की कलियाँ और इसे अभी पीस लूँगी। इसमें पानी डालना नहीं है। और इधर देखिए कुकर का पूरा प्रेशर खत्म हो चुका है और ढक्कन भी देखिए एकदम साफ़ है और दाल देखिए बहुत अच्छे से अभी गल चुका है। राजमा भी देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अभी इसे मैं साइड में रख दूँगी। और कढ़ाई में लूँगी एक से डेढ़ चम्मच जितना तेल और साथ में डालूँगी एक बड़ी इलायची, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, तीन चार हरी इलायची और एक छोटी चम्मच जीरा और लो फ्लेम पर थोड़ी देर इसे चला लूँगी। वैसे तो ये दाल मखनी पूरा बटर से ही बनता है, लेकिन आज मैं बटर इसमें थोड़ा अलग तरह से डालूँगी, जिससे ये पूरा Restaurant वाली टेस्ट का तो बनेगा ही मतलब बटर का फ्लेवर और टेस्ट दोनों आपको मिलेगा, लेकिन मक्खन आपको बहुत ही कम डालना होगा। तो अभी इसमें ये सारे टमाटर की पेस्ट को डाल दूँगी और साथ में आधा कप जितना पानी से इस जार को धोकर भी डाल दूँगी और डालूँगी इसमें चार पाँच हरी मिर्च। तो हरी मिर्च का यहाँ पे पेस्ट बनानी नहीं है, ऐसे काट के डालेंगे तो दाल में इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया लगता है। लेकिन अगर आप तीखा कम खाते हैं तो हरी मिर्च को कम ही डालना। और इसके साथ में मैं डालूँगी एक छोटी चम्मच नमक। दाल को बॉईल करते वक्त भी मैंने एक छोटी चम्मच नमक डाली थी। और डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को अच्छे से मिला देंगे और कुछ देर भून लेंगे। तो मसाला भूनते भूनते टमाटर भी अच्छे से भून जाएगा और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से तेल छूटने लगे। मैंने इसमें प्याज डाली नहीं है तो टमाटर को इसमें बहुत अच्छे से भूनना होगा, नहीं तो इसका टेस्ट उतना बढ़िया नहीं आएगा। हालाँकि आप चाहे तो टमाटर के साथ ही प्याज का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं या फिर प्याज को बारीक काट के भी ले सकते हैं। तभी प्याज को आप पहले थोड़ा सा भून के फिर टमाटर की पेस्ट डालना। तो अभी इस पानी को हम पूरा सुखा लेंगे। इतने में तेल भी रिलीज़ हो जाएगा और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही भूनना। लो फ्लेम पर भूनने जाएँगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। ये देखिए, मसाला अभी अच्छे से भून चुका है और हालाँकि मैंने इसमें बहुत ही कम तेल डाली है, फिर भी देखिए थोड़ा बहुत तेल साइड से दिख रहा है। तभी फ्लेम को लो कर दूँगी और ये सारे दाल को पानी समेत इसमें डाल दूँगी। दाल काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है तो अभी इसे पहले मसालों के साथ मिला लूँगी और फिर इसे थोड़ा सा स्मैश कर लूँगी। दाल मखनी का जो थिकनेस आपको मिलता है, वो इसी वजह से मिलता है और इसे आप जितने अच्छे से स्मैश करके स्मूथ करेंगे, दाल मखनी का टेस्ट उतना ही बढ़िया होगा। लेकिन इसे आप मिक्सी में डाल के पेस्ट मत बनाना। ऐसे स्मैश करने से इसका असली टेस्ट निकलता है और ये दाल अभी इतना सॉफ्ट है कि चाहे तो आप कलची के पीछे वाले हिस्से से भी अच्छे से स्मैश कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी अच्छे से ये ठीक हो चुका है। तो अभी फ्लेम को मीडियम करेंगे और इसे भून लेंगे। तो अभी इसमें पानी वगैरह कुछ भी डालना नहीं है। अच्छे से दाल को अभी भूनना है। दाल मखनी में मसाला बहुत ही कम डालता है, लेकिन इसका बनाने की जो प्रोसेस है, उसी से ही इसका टेस्ट इतना बढ़िया बनता है। तो दाल को अगर आप भिगो कर रखते हैं तो ये पूरा दाल मखनी ज़्यादा से ज़्यादा आपका 30 से 40 मिनट में ही बन के तैयार हो जाएगा। लेकिन हर स्टेप को आपको ध्यान से करना होगा, तभी ये बिल्कुल Restaurant वाली टेस्ट की होगी। और मैंने ना इसमें थोड़ा सा फ़ूड कलर भी मिलाई थी, जो काला खट्टा कलर होता है वो वाला, लेकिन वो क्लिप रिकॉर्ड हुआ नहीं है। एक्चुअली मेरे घर में सबको टेस्ट के साथ साथ दाल मखनी का वही Restaurant वाले लुक्स और टेक्सचर भी चाहिए, इसीलिए मैंने थोड़ा सा कलर डाली है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, टेस्ट में इसमें कोई फ़र्क नहीं होगा। तो देखिए, ये अभी काफ़ी गाढ़ा बन चुका है, दाल भी अब बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो लगभग ऐसे थिकनेस आने तक ही आपको इसे भूनना है। अभी मैं इसमें एक कप जितना पानी डाल दूँगी। आपको ये जितना गाढ़ा चाहिए, अभी पानी भी आप उसी हिसाब से डालें, क्योंकि इसे हमें और कुक करना नहीं है। बस पानी को हल्का सा गर्म करके ही इसमें डालना, फिर टेक्सचर सही रहेगा और टेस्ट भी बढ़िया आएगा। तो अभी पानी को अच्छे से मिला के इसमें एक उबाल आने देंगे और तब तक इस तड़के पैन में लेंगे थोड़ा सा मक्खन और साथ में डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटा हुआ लहसुन और कुछ देर लो फ्लेम पर लहसुन को मक्खन के साथ चला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे आपको बिल्कुल लो पर ही रखना है, नहीं तो मक्खन जल जाएगा। और मक्खन के साथ ही साथ लहसुन भी डाल देना, इसे मक्खन जलेगा भी नहीं और लहसुन भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और थोड़ी ही देर में जब लहसुन हल्का सा ऐसे कलर पकड़ने लगे तब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे इस दाल के ऊपर डाल देंगे। और साथ में डालेंगे एक बड़ी चम्मच फ्रेश क्रीम, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी धनिया पत्ती और इसे अच्छे से बस मिला लेंगे। अभी इसे और पकाना नहीं है, बस लास्ट में ये थोड़ा सा मक्खन से ही इसका फ्लेवर काफी बढ़िया हो जाएगा। और ढाबा या Restaurant में जैसे आप ऑर्डर करते हैं बिल्कुल वही टेस्ट और फ्लेवर भी मिलेगा। हालांकि सर्व करते टाइम भी आप ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल के इसे सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एकदम Restaurant जैसी दाल मखनी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।